Hello my all dear viewers, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल Hackz Brain में। This is Pyare and again I have come with the new video, so let's get started.
दोस्तों, भारत देश हो या फिर कोई अन्य देश हो, कौन नहीं चाहता English बोलना। हर कोई चाहता है कि मैं अंग्रेजी बोलूं, पर क्या सभी लोग अंग्रेजी बोल पाते हैं? नहीं, जाहिर सी बात है सभी लोग अंग्रेजी नहीं बोल पाते। तो इसका कारण क्या हो सकता है? इसका कारण यह हो सकता है कि वो प्रैक्टिस नहीं करते, वो अभ्यास नहीं करते। नहीं, इसका रीज़न ये बिल्कुल भी नहीं है। प्रैक्टिस तो हर कोई करता है, हर कोई कैसे भी करके सेंटेंस को रटने की कोशिश करता है, या फिर वो ग्रामर को बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करता है, या फिर वो बहुत सारे English मूवीज़ देखता है, वीडियोज़ देखता है, फिर भी वो English नहीं बोल पाता है। तो इसका रीज़न यह नहीं है कि वो प्रैक्टिस नहीं करता है, इसका रीज़न यह है कि उसको English की भूख नहीं है। आपको ये बात जानकर थोड़ी अलग लगेगी, थोड़ी अजीब लगेगी, मगर हाँ ये करेक्ट बात है। हर एक चीज़ की भूख होती है। जैसे कि आपको अगर खाने का भूख है तो आप किसी तरह खाना कोई भी हो, बाहर का हो, होटल का हो, घर का बना हुआ खाना हो, आप खाना खा लोगे। आपके पास खाना नहीं है तो आप ड्राई फ्रूट्स खा लोगे। कोई भी खाने वाली चीज़ आप इजीली खा लोगे जिससे आपको एनर्जी मिल जाए और आपकी भूख मिट जाए। उसी प्रकार से अगर आपको English सीखना है तो आपको एक भूख जगाना पड़ेगा। जो भूख होता है जिसको हंगर बोलते हैं हम, तो ये English के लिए आपको हंगर क्रिएट करना पड़ेगा अपने आप में। जैसे कि आपको English सीखनी क्यों है, किस लिए आपको English सीखनी है, अंग्रेजी बोलना क्यों चाहते हो आप? दोस्त, अगर इस बात का आपने सवाल का जवाब खोज लिया तो आपको English पढ़ने से, English बोलने से कोई रोक नहीं सकता। जी, बात ये सच है। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स है, कलीग्स है, वो हमेशा बोलते हैं कि मुझे English बोलनी है, मगर वे बेसिक से स्टार्ट नहीं करना चाहते हैं। Basic in the sense grammar. बहुत लोग आपको बोलते हुए ऐसे नज़र आए हुए होंगे कि ग्रामर English बोलने के लिए ज़रूरी नहीं है, और दूसरी तरफ ऐसे भी लोग आपको मिले होंगे जो बोले होंगे करके ग्रामर बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्रामर के बिना English नहीं बोली जा सकती। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जो आपकी मदर टंग है, जो आपकी मातृभाषा है, चाहे वो हिंदी हो, चाहे वो पंजाबी हो, चाहे गुजराती हो, चाहे मराठी हो, कोई भी आपकी जो मदर टंग है, वो मदर टंग आपने ग्रामर का यूज़ करके नहीं सीखा है। जब आप पैदा हुए तो आपने सबसे पहले उस लैंग्वेज को सुना है, फिर बोला है, और फाइनली आपने उसको लिखना चालू किया है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपको ग्रामर आना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको दो कंडीशन देता हूँ। एक कंडीशन, जब आप पैदा हुए थे तो आपने बिना ग्रामर के ही आपने अपनी मदर टंग सीख ली। मान लो जिसकी मदर टंग English है, क्या उसने कभी ग्रामर से स्टार्ट की होगी बोलना? बिल्कुल नहीं। जिस प्रकार से आपने अपनी मराठी और हिंदी लैंग्वेज आपने सीखा है, उसी प्रकार से फॉरेनर कोई स्टूडेंट जब होता है, फॉरेन वाले स्टूडेंट्स जो छोटे बच्चे जब पैदा होते हैं वहाँ के, तो वे लोग भी ग्रामर का यूज़ करके English नहीं सीखते हैं। सबसे पहले वे सुनते हैं अपने सराउंडिंग से, अपने मदर से, अपने फादर से, अपने कलीग से, अपने रिलेटिव से, then वो डायरेक्ट बोलते हैं, then finally वो लिखना सीखते हैं। तो इसका मेरा यही बोलने का तात्पर्य है, सबसे पहला केस आता है कि किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए उसकी ग्रामर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ग्रामर जब भी हम लिखते हैं, ग्रामर ये अलग टास्क हो गया, ये लिखने पढ़ने वाली टास्क हो गई।
और वहीं दूसरे केस में लोग बोलते हैं ग्रामर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ग्रामर के बिना English बोलना इम्पॉसिबल है, या फिर कोई भी लैंग्वेज बोलना ग्रामर के बिना पॉसिबल नहीं है। तो मैं बता दूं कि ग्रामर इंपॉर्टेंट भी है और ग्रामर इंपॉर्टेंट नहीं भी है। जो मैंने आपको पहला केस बताया, जब आप पैदा हुए थे तो आपको ग्रामर की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। क्यों नहीं पड़ी थी? क्योंकि आपको सराउंडिंग बेसिक मिला था, इसीलिए। और जब दूसरा केस है, मान लो आपकी लैंग्वेज मदर टंग अलग है, हिंदी है मान लो, और आपको English सीखनी है, तो सिंपल सी बात है दोस्त, आपके आजू बाजू में आपके आजू बाजू वाले लोग, जो भी आपके पेरेंट्स है, जो भी आपके सराउंडिंग में लोग हैं, वो तो English बोलते नहीं है। तो सिंपल सी बात है, आपको सीखने के लिए ग्रामर के थ्रू ही जाना पड़ेगा। और वैसे भी मैं आपको बता दूं, ग्रामर के बिना ये स्टेज में English बोलना पॉसिबल है, बट आपको सराउंडिंग क्रिएट करना पड़ेगा। वो सराउंडिंग में आपको लोग हमेशा बोलते हुए नजर आने को होना, तब जाकर आप अंग्रेजी बोलना सीख सकते हो। आजकल लोग जो अंग्रेजी बोलते हैं, जो English बोलते हैं, उन्होंने सबसे पहले सुना है, चाहे वो स्कूल हो, प्राइमरी स्कूल हो, कॉलेजेस हो, यूनिवर्सिटी हो, जहाँ भी वे पढ़ते हैं, तो उन्होंने सबसे पहले सुनने की आदत डाली है। तो उन्होंने सबसे पहले सुना है, then उन्होंने ऑब्जर्व किया है, then finally उन्होंने बोला है। तो यही वे है कोई भी लैंग्वेज को बोलने का। तो सबसे पहले आपको एक ही तरीका अपनाना पड़ेगा। स्टेप नंबर फर्स्ट, पहले सुनना पड़ेगा आपको, चाहे वो English की वीडियो हो, चाहे वो English के कोई भी चीज़ें हो जो आप सुन सकते हो। तो सबसे पहले आप सुनो, बातों को उसके सुनो, सेंटेंस को सुनो, उसके वर्ड को सुनो, then आगे बोलने की कोशिश करो, तब जाकर आप अंग्रेजी बोल सकते हो। देखो दोस्त, मैं एकदम सिंपल भाषा में बताता हूँ आपको, हम ग्रामर कब से नहीं सीख रहे हैं, हम ग्रामर स्कूल से सीखते आ रहे हैं। अब आप बोलोगे करके हम ग्रामर स्कूल से सीखते आ रहे हैं, फिर भी हम अंग्रेजी नहीं बोल पा रहे, English नहीं बोल पा रहे हैं। इसका रीज़न यह नहीं है कि आपने ग्रामर पूरी सीख ली है, इसका रीज़न यह है कि जो हमने ग्रामर सीखा है उसको बस बुकिश तरीके से सीखा है, उसको बस लिखने और पढ़ने के तरीके से सीखा है, हमने कभी भी ग्रामर बोलने के तरीके से नहीं सीखा है। अगर आपने ग्रामर को बोलने के तरीके से सीखा होता तो आपको एक महीना भी लगता नहीं आपको पूरा ग्रामर कंप्लीट करने में। ग्रामर हमें ये नहीं बताता है करके एकदम बेसिक लेवल से, बिगिनर लेवल से स्टार्ट किया जाए। ग्रामर आपको ये बताता है कि सेंटेंस बनते कैसे हैं, और आप अगर कोई सेंटेंस बना पा रहे हो तो दोस्त वो क्या है, वो ग्रामर की ही तो then है। ग्रामर की वजह से ही तो कोई सेंटेंस बनना पॉसिबल होता है। जो लोग बोलते हैं ग्रामर के बिना हम English सीख सकते हैं, करेक्ट है, आप ग्रामर के बिना English सीख सकते हो, मगर कोई भी सेंटेंस ग्रामर के बिना बनना इम्पॉसिबल है। ग्रामर से ही तो सेंटेंस बनते हैं। आपको अगर एग्जाम्पल मैं बताऊं, मैं कॉलेज जाता हूं, ये क्या है, ग्रामर ही तो है। मैं कॉलेज जा रहा हूँ, ये क्या है, ग्रामर ही तो है। मैं कॉलेज पहुंच गया हूँ, मैं कॉलेज गया, मैं कॉलेज जा रहा था, मैं कॉलेज पहुंच गया था, मैं कॉलेज जाऊंगा। जो भी हम सेंटेंस बोलते हैं प्रेजेंट में, पास्ट में, फ्यूचर में, ये दोस्त ग्रामर की ही तो then है। अगर आप बोलते हो ग्रामर ज़रूरी नहीं है पढ़ने के लिए, तो आप अंग्रेजी कैसे बोलोगे, आप English बोलोगे कैसे?
ग्रामर का सेंस ही ये बताता है कि आप सेंटेंस बना सकते हो, और आप सेंटेंस बनाओगे तो कौन से पास्ट में बनाओगे, कौन से फ्यूचर में बनाओगे, मतलब कौन से सेंस में बनाओगे, आप क्या बोलना चाहते हो। आप ये बोलना चाहते हो करके मैं प्रेजेंट में काम कर रहा हूँ, या फिर कोई पास्ट में आपने कोई काम कर चुका है, या फिर कोई काम करोगे, तो ये कौन बताता है? ये आपको ग्रामर ही बताता है। तो आप ये नहीं बोल सकते करके ग्रामर की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको शॉर्ट टाइम में, आपको बहुत कम टाइम में अगर सीखना है कोई चीज़, कोई लैंग्वेज सीखनी है, कोई English ही सीखनी है मान लो, तो सिंपल है, आपको ग्रामर के तरीके से फॉलो होना पड़ेगा। अगर आपको ग्रामर नहीं आती है तो आप English रॉन्ग भी बोल सकते हो। आपको मैं एग्जांपल दिखाता, मान लो आप कॉलेज जाते हो, मैं कॉलेज जाता हूँ, तो आप क्या बनाओगे? I go to the college. तो कोई स्टूडेंट बोलेगा मैं हमेशा गो क्यों लगाता हूँ, गो के बदले में गोज क्यों नहीं लगा सकता? तो ये वो बोलेगा इसके बदले I go to the college के बदले ये बोल सकता है वो I goes to the college. इन दोनों के बीच के डिफरेंस को कौन करेक्ट करेगा? ये ग्रामर ही करेक्ट कर सकता है। क्यों? जब यहाँ फर्स्ट पर्सन, जो भी फर्स्ट पर्सन है, अगर ये सिंगुलर रहा मतलब मैं रहा, तो इसके साथ जो वर्ब होता है उसके साथ एस और ES नहीं आता है। वर्ब के साथ एस और ES third person singular के साथ ही आता है। ये कौन बताएगा? ये सब जो तरीके हैं, ट्रिक्स है, हिंट से कौन बताएगा? आपको ये ग्रामर ही बता सकता है। तो सिंपली अगर आपको English सीखनी है तो हार्डली आपको एक महीना भी नहीं लगेगा परफेक्ट ग्रामर सीखने के लिए। ग्रामर बहुत ईजी है। आपने अब तक ग्रामर बस स्कूल में लिखने के लिए, पढ़ने के इरादे से सीखा था। अब आपको English बोलना है तो आप English बोलने के तरीके से ग्रामर को सीखो। ये आपको लिख के देता मैं, आपको 10 से 15 दिन में आप कवर कर सकते हो आपको बहुत ईजिली। और जैसे आपका ग्रामर फिक्स होता है, मॉडल ऑक्सिलरी पे जाइए, आप अपना वोकेबुलरी इंक्रीज कीजिए और आप बोलना चालू कीजिए। एक बार आपने सेंटेंस बनाना चालू किया through by using grammar, then आप गलत हो ही नहीं सकते हो। तब आप English जब बोलना चालू करोगे तो आपके English की जो फ्लुएंसी होगी, जो आपकी स्पीड होगी, उसमें आपका करेक्टनेस दिखेगा आपका, मतलब रॉन्ग आप बोल ही नहीं सकते हो उस वक्त। तो दोस्त मैंने तुमको दोनों के दोनों केस बता दिया। पहला केस मैंने आपको बता दिया जिसमें ग्रामर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मगर उसके लिए आपको दूसरे कंट्री में जिसमें जो मदर टंग English है वहाँ आपको जन्म लेना पड़ेगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। दूसरा केस मैंने बताया कि अगर आपकी मदर टंग English नहीं है, कोई और है English के अलावा, और आप English सीखना चाहते हो तो आपको ग्रामर के थ्रू फ्लो होना पड़ेगा आपको, तब जाकर ही आप English सीख सकते हो। तो दोस्त ये तो था एक आंसर एक क्वेश्चन का। क्वेश्चन ये था कि ग्रामर बोलने के लिए ज़रूरी है कि नहीं। मैंने आपको बता दिया ग्रामर ज़रूरी भी है और ग्रामर ज़रूरी नहीं भी है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर चुका हूँ अंग्रेजी बोलने के लिए, English बोलने के लिए आप अपने हंगर को इंक्रीज करो। आपको English बोलना क्यों है, आप English बोलने के पीछे का रीज़न क्या है, क्यों बोलना चाहते हो English. अगर एक बार आपका ये ध्येय, जो आपका ये टारगेट है, एक बार आपने सोच लिया करके English मुझे इसलिए बोलना है ताकि मैं अदर कंट्री में जाके फॉरेनर के साथ रह सकूं, आपको English इसलिए बोलना है ताकि मैं अच्छे से अच्छा, बहुत अच्छा जॉब ले सकूं, या फिर आपको English इसलिए बोलना है ताकि अपने आप को आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड में अपने आप को फिट कर सको, या फिर English इसलिए बोलना है ताकि आप पूरी दुनिया को इम्प्रेस कर सको। आपको देखो सिंपल से आपको बात बताता हूँ दोस्त, अगर आपको लाइफ में कुछ करना है, बहुत आगे बढ़ना है, English ज़्यादा ज़रूरी तो नहीं है मगर English उतनी कम भी नहीं है। अगर आपको इंटरनेशनल लेवल पर कुछ करना है तो आपको English के अलावा कोई लैंग्वेज आप यूज़ ही नहीं कर सकते हो।
क्यों? क्योंकि English टॉप लेवल पे है, मतलब ये पूरी दुनिया में English एक्सेप्टेबल है, जिसको हम यूनिवर्सल लेवल लैंग्वेज बोल सकते हैं हम इसको। तो दोस्त, मैंने आपको सभी के सभी केसेस मैंने आपको बता दी। अगर आपको कम टाइम में English सीखना है तो मेरे आपको बातों को समझना पड़ेगा। मैंने आपको पूरे के पूरे वीडियोस बना बना के मैंने दिए हैं आपको। मेरे वीडियोस इसके पहले के जितने भी वीडियोस हैं एकदम ईजी वे में, एकदम आसान तरीके से मैंने आपको समझाया हूँ। आप पूरे के पूरे वीडियोस को देखो, अगर लगता है करके आपको कोई डाउट है तो मेरे कमेंट में आके पूछो। English बोलना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आपने अपने कॉलेजेस में, स्कूल्स में ज्ञान लिया है। देखो दोस्त, मैंने English के वीडियोस इतना आसानी से ऐसे ही बनाना मैंने चालू नहीं किया। मैंने बहुत कच्चे से कच्चे, बहुत वीक स्टूडेंट को पहले समझा। मैंने उनसे पूछा कि तुम English बोल क्यों नहीं पाते हो, तुम्हारा रीज़न क्या है, तुम्हारे पीछे का तुम्हारा रीज़न क्या है, तुम बोल क्यों नहीं पाते हो English. उनकी पूरी बातों को सोच कर समझ कर मैंने वीडियोज़ English के बनाने चालू किया हूँ। अगर मेरे वीडियोज़ अगर आप देखोगे तो मैं डेफिनेटली गारंटी करता हूँ आपके सामने कोई भी सेंटेंस आए आप उसको English में ईजिली और आसानी से बोल लोगे। So friends, I wish you all the best for your practice with my English videos. So till then, take care, bye bye.